नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे क्या इंडिया के सर्वोच्च न्यायालय supreme court भी rti एक्ट के दायरे में है और क्या हम लोग supreme court में भी rti लगाकर जानकारी ले सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा वे court में भी rti एक्ट के तहत सूचना प्राप्त कर अपने वाद की शीघ्र सुनवाई करवा सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि supreme court में भी अवश्य rti लगाई जा सकती है। मैंने एक rti लगाई थी, सॉरी मैंने दो rti लगाई थी, जिसका दोनों का जवाब इस डायरी संख्या भी ऊपर में अंकित है, इसका जवाब दिया गया है। चूँकि supreme court का हर चीज़ इंग्लिश में ही रजिस्टर्ड किया जाता है, इसलिए इंग्लिश में ही जवाब प्राप्त है। आप लोग लगातार इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अवश्य देखें। देख लें, by registered AD supreme court India New Delhi, यह डायरी संख्या है। हमारा rti जो मैंने डाला था दो, यह diary number 9802 and 9803 rti बाईस तेईस S C I date December 5 2022। From Ajay Agarwal additional registrar C P I O हैं, supreme court के यही केंद्रीय सूचना पदाधिकारी हैं। टू, यह मेरा नाम और पूरा पता है, यह मेरा मोबाइल नंबर है। Subject application under rti to information act 2005। With reference to your two submitally similar rti application dated 9/11/2022 received in the secretariat on 14/11/2022 due to COVID-19, the working of this office is being undertaken as per containment provision for the pan-, pandemic. I write to inform you as under point number 4A to C. Your letter petition dated 16/5/2000 by being speed post number itna dated itna was received and and diarized at inward number 55440 oblique SCI oblique PIL E oblique 2022 in the public interest litigation E section. Further status action taken on letter petition along with the summary of decision taken report order can be seen on Supreme Court website. Visit www.sci.gov.in under the grievance management option at the bottom of the home page. Please find enclosed herewith true copy of nothing in respect of letter petition diarized as inwards number itna in the public interest litigation, litigation E section containing one page. S H Atul M Khurkar L T Registrar, Supreme Court of India is the first appellant authority under the Art Right to Information Act 2005 and the appeal if so advised can be filed within 30 days from the receipt of this reply. यह वहाँ के सुप्रीम कोर्ट के केंद्रीय सूचना पदाधिकारी हैं। इनके इसके साथ एक पेज का मुझे यह जवाब भी प्राप्त है। इस प्रकार आप लोग भी सुप्रीम कोर्ट में अवश्य rti लगाकर किसी भी तरह की जानकारी ले सकते हैं। इस प्रकार हर कोर्ट, हर न्यायालय भी rti एक्ट के दायरे में है। यह मैंने आप लोगों को ओरिजिनल सर्टिफाइड कॉपी दिया है जो मुझे rti एक्ट के तहत मिला है, आप लोग देख लें। इस प्रकार कोर्ट भी rti एक्ट के दायरे में है और अवश्य आप कोर्ट में rti लगाकर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस चैनल पर 3 प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, against corruption, must use rti और हेल्थ इज वेल्थ। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर अवश्य मुझे सपोर्ट करें तथा प्लेलिस्ट में जानकारी अधिक से अधिक दी गई है। आप लोग किस प्रकार कोर्ट में rti लगा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट में किस प्रकार rti लगा सकते हैं, इसकी जानकारी पहले ही दी जा चुकी है। आप प्लेलिस्ट में जाकर वहां से अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जय हिंद।